वेल्कम आवर चैनल एजुकेशन हब बाई हिमानशु फॉर यू आज हम इसमें देखेंगे हमारा जो उत्रखन का समानिय अध्यन हमने शिरी सुरू किति भाग तीन है आज हम इसमें प्रागय एतिहास से काल के बारे में पढ़ेंगे ठीक है फ्रेंड्स चलिए शुरू करते पहला कोशन है हमारा आज का कि उत्रखन पुरात तत्व का जनक किसे माना जाता है तो देखो फ्रेंड्स उत्रखन पुरात तत्व का जनक माना जाता है हैंवुड को ठीक है क्यों माना जाता है इन्होंने 1856 में देवी दुरा से महापाशान कालीन अफशेशों की खोज की अगर directly question बनता है कि देवी दुराचे महापाशान कालिन अफशेशों की खोज किस ने की थी, हैन्वुड ने की थी, कब की थी, 1856 में की थी, ठीक है, इसलिए इनको उत्राखंड पुरातत्व का जनक माना जाता है अगला प्रशन है हमारा, कि 1952 रेपन में बहद्राबाद में किसके नित्यतु में खुदाई हुई थी, तो किसके नित्यत में हुई थी, यगदत शर्मा, ठीक है फ्रेंस, बहद्राबाद आपका हरिद्वार की साइड पढ़ता है, हरिद्वार में आता है, अर्गार ठीक है, अलमुड़ा में राम गंगा घाटी इस्तित है, यहां के दो गाउं थे, एक था नौला गाउं ठीक है, जैनल गाउं और नौला ग्राम इन दोनों जगहाँ से पुरा पाशान काली इन अपकरणों की खोच, ठीक है, किस ने की थी, यशोधर मटपाल ने की थी, ठी ठीक है, ठीक है, अगला प्रशना है, देखिए, यह शोधर मटपाल ने दो और चीज़ों की खोच की थी, एक तब फड़का नौली सिलाश्रे, एक तब पेट साल सिलाश्रे, पेपर में पूछा जाता है आप से कि फड़का नौली सिलाश्रे की खोच किस ने करी, यह देखते हैं, लाखो गुफा की खोज किस वर्ष हुई थी, तो देखिए, लाखो गुफा जो है, यह अलमोडा में इस्तित है, और इसकी खोज 1963 में हुई थी, MP जोशी ने इसकी खोज की थी, आपको खोज करता भी पूछ सकता है, और वर्ष भी पूछ सकता है, तो 1963 में MP पूछती थी, अलमोडा में लाखु गुफा या लाखु उडियार भी इसको कहते हैं, तो यह वहाँ इस्तित है, सुयाल नदी के तट पर इस्तित है, ठीके फ्रेंट, कई पर पूछता है, पेपर में भी हाली में भी आया था ये, गुरुप C के पेपर में कि लाखु गुफ चित्र मिले हैं, और वहाँ पर मानव को शिकार करते हुए दिखाया गया है, लुवित आप परता है, ये अलमोडा जनपत में आता है, अगला प्रशना है, question number 6, किस इस्तान में मनुश्यों को योग मुद्रा में दिखाया गया है, तो मनुश्यों को योग करते हुए कहा द इस्तित है तो गोर्खा गुफा हमारे इस्तित है डुंगरी गाउं में ठीक है गोर्खा गुफा जो है डुंगरी गाउं में इस्तित है जो कि चमूली जन्पद में आता है ठीक है फ्रेंग्स अलग नंदा नदी के तट पर ये इस्तित है आपको ध्यान में रखना है जो को त्रिशू लाकार में दिखाया गया है और माना भेड आदी के यहाँ पर क्या मिले हैं रंगीन चित्र यहाँ पर मिले हैं तो मेंली कोशन यहां से यही बनता है लाको गुफा कहां इस्थित है ठीक है डूंगरी गाउं चमोली में किस नदी के ट्रट पर है और किस ने इसक है जहां से सफेद रंग के चित्र मिले हैं पश्मों के अगला प्रश्ण है पांच दशनलव दो किलो का सोने का मुकट जो मिला है यह यह मिला है मलारी गाउंट से जो कि चमॉली में आता है ठीक है कभ विटीष की कोज गड़वाल विश्य विध्याले ने यहां पर खुदाई करवाई थी 2001-2002 में तो 2002 में यहां से यह सोने का मुकुट मिला है ठीक है और यहां पर नरकंकाल मिट्टी के बरतन आदी भी प्राप्त हुए है और जो यहां से मिट्टी के बरतन प्राप्त हुए है न वो प्रतन जो है पाकिस्तान की स्वाद घाटी जिसे बरतन मिले हैं उन बरतनों के समान है ठीकि फ्रेंट्स आपको धियार में रखना है मलारी गाउं चमूली में हैं और क्यों प्रसिद्ध है यहां से एक तो सोने का मुकट मिला है खो जिसकी 2002 में हुई थी और यहां की जो बरतन मिले हैं कई आपको डिरेक्टली कोशन से नीले रंग के तामर मानाव कृतियान जनपत में मिले हैं अगला क्वेशन है मलारी गाउं से महापाशान गाली शवधानों की खोज किस ने किये थी तो देकि शिव परशाद डवराल ने 1956 में मलारी गाउं से शवधानों की खोज किये थी ठीक है जो कि महापाशान गाली शवधान थी इनकी खोज किस ने किये थी शिव परशाद डवराल ने पांच तामर मानव कृतियां या आकरतियां कहां से प्राप्त हुई हैं पांच तामर मानव कृतियां कहां से मिली हैं नैनिताल से मिली हैं कब मिली थी उननीस सो निन्यानवे में मिली थी ठीके फ्रेंट्स महरू उडियार कहां इस्तित है तो महरू उडियार इस्तित है राम गंगा घाटी अलमोडा में तो यह कुछ उडियार हो गया यह गुफाएं हो गया यह सारी पूछे जाती है एक्जाम में तो आपको ध्यान में रखना है महरू उडियार राम गंगा घाटी अलमोडा में इस गया है और कुमाओं के लिए मानस खंड कहा गया है ऐसे ही बहुत असाहित्यों में उत्राखंड को हिमवंत कहा गया है ठीके अगला प्रश्न है उत्तरकाशी में किस इस्थान से चित्र धूसर मिर्दभांड के साक्षे मिले हैं यह मिले हैं पुरोला से ठीके फ्रेंड पूर पर फैक्ट मिल गया कि कमल किसकी साहिक नदी है यह मुनाकी तो पुरोला नाम के जगा से चित्रित धूसर मिर्दभांड मिले हैं वहां पर ठीके और एक और जगा से मिले हैं जो कि थापली है जो कि श्रीनगर में इस्तित है ठीके फ्रेंड श्रीनगर आपको पता है अलक नंदा नदीगी के तठ पर इस्तित है तो वहां से थापली है एक जगा वहां पर से भी यह मिले हैं तो दो जगाओं से मिले हैं एक है पुरोला और एक है थापली तो यह थे फ्रेंड्स हमारा आज का लेक्चर इसमें अगर आपको प्रापाशन कालीन से हमने प्रॉक्यास अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो अब इसको लाइक करें शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें थैंक्यू फ्रेंड्स